नमस्कार, आज हम बात करने वाले हैं बेस्मेंट के बारे में बहुत सारे लोगों ने मुझे कई बारे में बात करी कि हमने इस बात को देखा है कि जिनके घर में बेस्मेंट बने होते हैं या बेस्मेंट बने हुए आफिस अक्सर नकरात्म गुर्जा लेकर आते हैं करके detail में समझने की कोशिश करेंगे सबसे पहले इस बात को जानने की कोशिश करते हैं कि basement क्या होता है जब भी आपके पास कोई ऐसा floor है जो ground level से नीचे के तल पर है ground level वो होता है जिस पे आप गए बाहर जो सड़क है उसी के level पर जो आपका उसको basement कहते हैं इसको लिखकर समझने की कोशिश करते हैं सबसे पहले जैसे आप इस image में भी देखी रहे हैं यहां से जो वेक्ती नीचे की तरफ जा रहा है अंधेरे में उसको आप basement कह सकते हैं detail में समझने के लिए हमने क्या किया मान लीजिए कि यह आपका floor है कई बार तो सड़क के level पर है यहां जो सड़क जा रही है उसी के level पर आपका यह floor आपको दिखाई दिया कई बार लोगों ने क्या किया इस floor को 4-5 feet तक maximum उंचा level बना दिया तो इस मकान का ground level यही माना जाएगा जहां पर 70% of the मकान बनावाई, 70% of the plot constructed है, उसी को उस मकान का ground floor माना जाता है, सबसे पहले इस बात को जानना बहुत जरूरी है, लोग zero level नहीं मान पाते हैं, जिसको हम zero level कहते हैं, बिना zero level के ups, downs और basement की calculation करना भी गलत हो जाता है, तो यह zero level हो गया, जहां पर 70% of the मकान constructed है, आपके plot पे कोई चीज बनी हुई है, अब basement दो तरीके के आते हैं, अगर यह मकान ground, जहां पर सडक बनी हुई है, उसी के just नीचे आपका मकान बनाए, उसी के just नीचे ही आपका basement शुरू हो गया, मतलब सडक और मकान एक दूसरे के level पर हैं, और नीचे down में आपने अपना basement बना दिया, उससे क्या नुकसान होंगे, इस basement में चारो तरफ अंधेरा रहेगा, मतलब रोशनी के लिए कोई साधन नहीं है, यहां पर कोई साधन नहीं बन रहे रोशनी के, इस case के अंदर फिर भी समस्या देखने को मिल सकती है, जहां पर सडक और ground floor सेम लेवल पर हैं, और आपने basement स्टार्ट कर दिया, चाहे वो पूरे मकान में हैं, इसमें समस्या देखने को मिल सकती है, 100% नहीं है, लेकिन मिलने के chances बहुत जाद हैं, अब उसरी calculation क्या है, आपके मकान का ground level plus 4 feet है, हालां कि यह जो fits हैं, वो भी अलग-अलग level पर निर्धारित करते हैं, जब हम आगे कभी detail में बात करेंगे, तब इस बात को समझेंगे, 4 feet है, मान लीजिए कि आप आए, और आपका जो basic level है मकान का, वो 3-4 steps चड़ने के बाद, 2-3-4 feet तक उपर है, और वहां से फिर आपने basement भी दे रखा है, मतलब जो आपका basement है, वहां से जब आप अपनी छत को देखोगे, नीचे खड़े होकर, तो आपको side में आले बने हुए दिखेंगे, या ventilation का साधन दिख जाएगा, जैसे यहां पर खिड़कियां बना देते हैं, अकसर कई लोग, है वो basement ही, लेकिन उसकी चत से आपको बाहार का ground level plot का दिखाई देता है, और आपको सड़क दिखाई दे देती है, या आपके पास कहीं भी चारों दिशाओं में से एक दिशा में आले हैं, मतलब रोशनी आ सकती है, रोशनी नहीं भी आ सकती, लेकिन फिर भी वो जो basement है, वो थोड़ा सा उपर है सड़क से, तो मान लीजिए ये फिर भी आपका अच्छा है, comparatively जिसके अंदर बिल्कुल रोशनी नहीं आती, इससे काफी ज़्यादा अच्छा ये वाला रहने वाला है, बशर्थ कि ये पूरे-पूरे plot में बने हुए हैं, ना कि किसी particular direction में, इस बात का ज़रूर ध्यान दीजिए, हाला कि जब आप किसी घर का chain करते हैं, तो आपको उसके outer impact, मतलब, साथ वाली building बना होना, left-right वाली building बना होना, ये बहुत सारी calculation होती हैं, जैसे मेरी एक छोटी सी calculation है, आप सभी ने कभी नहीं सुना होगा, आज आप इस बात को सुनने की कोशिश कीजिए, कि east में, जिस भी वेक्ति के घर के east वाला घर, अगर उंचा हो जाता है, पूरो वाला घर अगर उंचा हो जाता है, तो इस घर में, जिस घर में आप रहते हो, 100% समस्या आती है, और financial crisis आने शुरू हो जाते हैं, चाहिए वो shop of fail हो जाती है, इस तरीके की बहुत सारी calculations हैं, जिसको आपको दियान रखना होता है, रजसतव तमस की land है के नहीं है, land उर्जा कैसी है, outer impact कैसे है, इन सभी के अधार पर हम लोग बात करते हैं, एक perfect plot के chain की, जो हम advanced course के अंदर सीखते हैं, अभी हमने बात करी, दो तरीके के basement की, तीसरे तरीके का basement आता है, जो partially है, पहले हमने एक तरीके में दो ही देखे, कि थोड़ा सा आला बना हुआ है या नहीं बना हुआ है दूसरा है पार्शल ही बना हुआ है अब इसमें चाहे बेस्मेंट में आला बना हुआ है चाहे नहीं बना हुआ है लेकिन अगर ये पार्शल ही बना हुआ है जैसे मानली जी ये आपका घर है ये नौर्थ ये साउथ ये east और ये west, अगर partial basement बना हुआ है, तो north के हलका सा part, मतलब north-northwest से लेकर east तक, east-south-east भी नहीं आना चाहिए, यहां तक ही अगर बना हुआ है, तो बहतरीन है, बहुत अच्छा है, बहुत जादा अच्छा है, और बाकी अगर आपका fill है, तो बहुत बढ़िया, जब partially बन हुआ है, सिर्फ और सिर्फ south east में बना हुआ है, तो बिल्कुल लों है, ऐसी building को कभी नहीं लेना, हमेशा problem रहेगी, और कोई ना कोई दिक्कत आती रहेगी, चाहे आपका ground floor पूरा वास्त बना हुआ है, तो भी south east और south west में बना हुआ basement, आपको बहुत सारी समस्या देगा लेकिन हा, north east में भी बना हुआ है, south west में भी बना हुआ है, तो फिर से balance हो गया, level same होना चाहिए, या यहां से लेकर पूरा यहां तक बना हुआ है, तो भी चल जाएगा, ऐसा नहीं होना चाहिए कि east ले लिया, सिर्फ और south east ले लिया, यह कभी नहीं चलेगा, मतलब यह प 30 जादा आ गया, south west जादा आ गया, hundred version problem है, और north west अगर avoid कर सकते हो तो बहुत बढ़िया, और ले भी लो तो फिर भी remedy करी जा सकती है, या land रुजा देखकर इसको treat किया जा सकता है, तो north west से लेकर north east तक front में बना हुआ है, बहुत बढ़िया, north east से लेकर south east तक बना हुआ है बिलकुल wrong है, बिलकुल गलत है, कभी नहीं लेना, बहुत सारी समस्या दे सकता है, north west से south west बना हुआ है, कभी नहीं लेना, बहुत सारी समस्या दे सकता है, इस बात का विशेश कर दियान दे, उसके बाद बात करते हैं, अगर आपकी shop, basement में बनी हुई है, same rule लागू होते ह हैं, 100% same rule लागू होते हैं, लेकिन यहाँ पर क्या difference आता है, कि आप ही की अकेले की shop basement में, और किसी की shop basement में नहीं है, बाकी सब अपने अपने level पे काम करते हैं, तो क्या सब को impact आएगा, बिलकुल नहीं आएगा, यह किसी भी तरीके का basement हो, बड़े अराम से लिया जा सकता है, इसके अंदर आपने इसको grid किया, जहां पर आपकी stairs entry कर रही है, मतलब basement के case में concept change हो जाता है, first floor के concept में last step is the entry, basement के concept में first step is the entry, इस बात को हमेशा दियान रखना, जब लोग stairs को grid करते हैं, आपकी stairs बनी हुई है, और यहां पर first floor आ रहा है, तो this is the entry for first floor, for basement भी यही entry है, जहां से आप नीचे उतर रहे हो, समझें इस बात को, जैसे यह basement आ गया और यहां पर stairs आ गी, तो इसी first step को आपने entry मानना है, first floor के concept में last step, जो ground से last गया है, उसको entry माना जाता है, तो इस वाले plot की, basement की entry क्या है, फिर अलग से grid करके देखिए, कहां आप बैठे हो, कहां evaluation करना पड़ेगा, तब जाकर एक final निसकर्ष निकलता है, concluded क्या है बात, सबसे पहले अगर आपका basement है, तो क्या उसमें बाहर रोश नहीं बन सकती है कि नहीं बन सकती, क्या वो बिल्कुल अंधेरे वाला basement है, क्या उस basement के अंदर, आपकी जो partial basement है कि नहीं है, किस particular direction में है, और fourth point आता है कि उसकी entry क्या है, अगर वो individual case में use हो रहा है, पूरी building आपकी नहीं है, पूरी building अगर आपकी है, तो वो basement के अंदर आप सेम घर या सेम तरीके से utilize करते हो, तो उसको देखना पड़ेगा कि वो कौन सी दिशा के अंदर आ रहा है, इन सबी बातों का विशेश क द्यान दे, basement लगभग इसी तरीके के होते हैं, अगर फिर भी आपके मन में कोई और दो रहा है, या doubt हो, तो उसको जरूर पूछिएगा, और comment में लिखेगा, I hope कि मैं आपको answer कर पाऊँगा, बहुत बहुत धन्यावाद अभार, खुब सब्सक्राप्यावादू